नमस्कार मित्रों, अधिक मास चल रहा है। 16 August तक अधिक मास है। अधिक मास में दान करना, पूजा पाठ करना बहुत ही उत्तम फल देता है। अनंत गुना फल अधिक मास में दान से मिलता है। दान में आपके आखिरी सात दिन क्या क्या चीज़ें आप दान कर सकते हैं और कितनी संख्या में किस समय दान करें, यही सब जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। अधिक मास में दान आप अपनी सामर्थ्य और शक्ति के अनुसार कर सकते हैं, लेकिन आखिरी सात दिन बचे हैं तो ये मौका आप हाथ से जाने मत दें। कम से कम तीन दान तो आप अवश्य ही करें। तीन दान कौन कौन से करने हैं मित्रों? सबसे पहले आपको पान का दान कर सकते हैं। पान का दान करने से घर में सुख समृद्धि, धन संपत्ति का आगमन होता है। पान आप मीठा पान बनवा लीजिए या फिर पान के पत्ते लेकर उसके ऊपर गुलकंद रख लीजिए या कोई भी मीठी वस्तु रख लीजिए और उस पान को आप फोल्ड करके उसके ऊपर आप काली मिर्च या फिर लौंग से उसे बंद कर दीजिए। लौंग से बंद करने के बाद भगवान विष्णु जी के चरणों में अर्पित करें और 33 की संख्या में 33 पान दान करें। या तो आप इकट्ठे भी 33 पान दान कर सकते हैं या एक ग्यारह ग्यारह करके तीन दिन लगातार आप दान कर सकते हैं। पान का दान करने से धन से संबंधित सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। घर में धन संपत्ति की वृद्धि होती है, माँ लक्ष्मी जी का आगमन होता है। दूसरी चीज मित्रों, अधिक मास में दीपदान करने का भी विशेष महत्व है। दीपदान आप या तो सुबह करिए जब अंधेरा होता है या फिर आप शाम को करें, क्योंकि दीपदान का महत्व अंधेरे में ही दीप प्रज्वलित करने का होता है। रोशनी में दीपदान करने का कोई महत्व नहीं है, क्योंकि रोशनी में तो भगवान सूर्य का पूरा प्रकाश होता है। तो आप दीपदान या तो शाम के समय अपने घर के तुलसी के बिलड़े के पास कर सकते हैं, कर सकते हैं, जहाँ पर आपने तुलसी जी लगाई हुई है, वहाँ पर एक सात्विक बना लीजिए, आटे को हल्दी मिलाकर गूंद लीजिए, उससे आप दीपक बना लीजिए, या तो आप इकट्ठे तैंतीस दीपक बनाकर रुई की बाती उसमें लगाकर और तिल का तेल डालकर ग्यारह ग्यारह इकट्ठे एक दिन ग्यारह एक दिन ग्यारह, इस तरह से तीन दिन लगातार आप दीपदान कर सकते हैं। चाहे आप तैंतीस दिए एक ही दिन में भी प्रज्वलित कर सकते हैं। इससे भी अनंत गुना फल मिलता है, जीवन में प्रकाश उत्पन्न होता है, जीवन के सभी अंधकार दूर हो जाते हैं। या मंदिर में दान कर सकते हैं आप दीपदान, मंदिर में तैंतीस दिए जलाकर आ सकते हैं। किसी भी देव वृक्ष के नीचे, पीपल के वृक्ष के नीचे, आंवले के वृक्ष के नीचे केले के वृक्ष के नीचे या फिर आप अपने घर के मंदिर में या घर में आपने जहाँ तुलसी का पौधा लगाया हुआ है वहाँ पर आप दीपदान अवश्य ही करें। संख्या आपको तैंतीस रखनी है, चाहे एक दिन में कर दीजिए या फिर तीन दिन में भी आप कर सकते हैं। तीसरा दान मित्रों आपको करना है मालपूड़े का दान। मालपुआ जैसे आप गुड़ आटा मिलाकर आप पूड़े का बैटर बना लीजिए और उससे पूड़े बनाकर तैंतीस पूड़े आपने भगवान को पहले भोग लगाना है। उसके बाद या तो आप मंदिर में ब्राह्मण को दान करके आ जाइए या फिर आप किसी भी ज़रूरतमंद व्यक्ति को आप खिला सकते हैं। इससे भी आपको अनंत गुना फल मिलता है। कहा जाता है जब आप पूड़े बनाते हैं, मालपुए बनाते हैं, तो बनाते समय उसमें कुछ बुलबुले उठते हैं और जितने बुलबुले उठते हैं उतने ही हमारे जीवन के कष्ट दूर होते हैं। तो इस तरह से मित्रों, अधिक मास के आखिरी सात दिन कम से कम आप इन तीन दान में से कोई भी एक दान कर सकते हैं। यदि संभव है तो तीनों दान कर दीजिए। इससे जीवन में आ रहे सभी तरह के कष्ट दूर होते हैं, जीवन खुशियों से भर उठता है। आपको भी हमारी आज की है छोटी सी जानकारी अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान अवश्य लिखें।